ओम साइराम, क्या आप सभी जानते हैं कि अगर आप सभी बाबा के पुजा इस्थान में जहां आप घर में पूजा करते हैं और ये छोटा सा प्रेयोग अगर आप करेंगे तो साइन बाबा बहुत ही जल्दी प्लशन हो जाते हैं हम नों क्या है कि बहुत बड़े बड़े पूजा पाठ अनुष्टान कराते हैं लेकिन छोटी छोटी जो पूजा होती है उसे हम भोल जाते हैं तो आज के इस वीडियो में आप सभी को साइन बाबा की धुनी उदी जलाने से और उदी लगाने से और उदी इनके पास नहीं है वो कैसे बनाए अपने घर में बाबा की उदी इस वीडियो में विस्तार से बताने जा रहा है तो आप सभी सबसे पहले अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही आप दर्शन कर रहे हैं बाबा की द्वारिका माईसियर पीछे में बाबा की अखंड धुनी जल रही है 1972 से और यहीं पर बैठे हुए शिल्डी के साइन और यहीं पर जल रही है बाबा की अखंड जोड़ अगर आपकी जीवन में परसानिया है कश्ट है तो आप भी इस दर्वार में एक माहा की लखड़ी एक माहा का देल बाबा की दुनी के लिए प्रिशित कर सकते हैं है भक्तो जो बाबा की धुनी है जो बाबा की उदी है ये हमारे जीवन की कई प्रकार की निगेटिविटी और नकरात्मा को खत्म करने की सकती रखते हैं ये एक जरिया है भक्तो जिसके द्वारा हम इस प्रियोग को करने के बाद अपने घर से जितने भी प्रकार की नकरात् आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बाबा की जो अखन धुनी की जो उदी है वो कैसे बनेगी और क्या क्या समागरी लगेगी इस वीडियो में बताऊंगा आप लोग वीडियो के अंततक बने रहें और आप लोगों को इस वीडियो से लाव होता है तो आप इसे वह दूर यह धियर है। पर तो और अगर आपके घर में वास्तु दोस हो या फिर छोटे बच्चों को नजर लग जाती है तो आप बाबा की धुनी का प्रियोग कीजिए धुनी जला कर उसे थुड़ा दिखा दीजिए और हो सके तो साथ बार लोहान होता है ने लोहान या गुबूल या हवन समाकरी जिसे नजर लगी और वच्चे उसको उतार कर साथ बार उतारने के बार दुनी में डालकर उसे बाहर रखने से भी बहुत ही जल्दी लाव गाप्त होता है तो अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जो बाबा की धुनी है उसे घर में कैसे बना है तो उसे बनाने के जर्वतं को बढने वाली है दिया आपनोगों दिए अगर अगर जाहें ज़ory को सकते dal एमा में लेडर एक आप लोगों को बहुता है अनलसाई्पिषट केंज्जा आप यह जाता है द interrupt कि क्पा हस हूं के भ्यार जब सकते हूं वहां भी आप लोगों को गाय का उप्राप्त हो जाएगा इसके अलावा कपूर हुआ लौंग हुआ इलाइची हुआ और लोभान जिसका हमें पहले भी बताया कि लोभान जो है एक बहुत ही चमतकारी चीज है जिसे बाबा की धुनी में जरूर आप लोगों को प्रियोग कर बिखती है वहां पर आप असानी से प्राप्त कर सकते हैं अगर नहीं मिलता है तो आप उनलाइन उसे भी अडर कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 200 रुपय का आपको खर्चा पड़ेगा और 200 रुपय खर्चे में आप बहुत यच्छी धुनी बाबा की तैयार कर सकते हैं अब दूसरा सवाल है कि कितनी मात्रा में हमें इन समाग्रियों को मिलाना है तो आप जिस पात्र में हवन करते हैं माल लीजे दुनी जलाते हैं उसके अनुसार उतनी अनुमानी थी आपको बनाना है और उतना ही आपको जलाना है गाय के उपले के सान और सारी समाग्रियों को जालें और मिलाने के बाद आप जब गाय का उपले जला दें उसमें आप हो सके तो कपूल जो रहता है उसे पीस कर उपर से डालें और साथ ही साथ एक बात का विसेश रूप से ध्यान रखें कि जो आप हवन जलाएंगे उसे मिट्टी तेल डालके ना जलाएं कागश से ना या फिर किसी भी प्रकार की खराब समादरी से ना जलाएं उसे सिर्फ और सिर्फ दूई की बत्ती तेल की बनाले उससे जला सकते हैं या कपूल की गोली नीचे में रखकर भी आप जला सकते हैं इसका आप लोगों को विसेश रूप से ध्यान देना है साथ ही फूंक कर भी अगर्णा से 108 नामा वली का हवन करें एक एक करगे से ओम स्रीशाहिना थाये नमस्वाः आपकी जो ग्राम देता है उनका नाम लेके हवन दे दे जिसको आप मानते हो उनका नाम लेके हवन दे और आप उसके बाद तीन बार जल गुमा कर सांथी करें और उसे पूरे घर मे पहले तो आप साही बाबा को दिखाएं और पूरे घर में आपको माना है बालकरी हुआ रूम हुआ बैर रूम हुआ हर जगा और उसको भी उसकी धुनी आप लोगों को देना है अब जब पूरे घर में आप दिखा लेंगे तो उसे आप घर के आंगर में या किसी रूम मे उस हवन को रग दें ताकि वो सांत हो जाए आकरे तर जब वो सांत हो जाता है तो उसके बाद उसका जो राख निकलेगा उदी निकलेगा उसे आप निकाल के छान ले जी हां उसे छान ले और उसे बाबा के समझ प्राखना करें कि बाबा इसमें सक्ती दो चुकि इसमें सक्त बाबा को धुनी दिखाएंगे और इस तरह आप बाबा की उदी भी बना लेंगे अब कर लोग कहते हैं कि उस राख का हम भबूती नहीं मनाएंगे तो कोई बात नहीं है आप जब राख थंडी हो जाए तो उसे पेड में डाल दें या वहते हुए पानी में डाल दें या तो अगर हो सके तो सुबह और साम दिखाएं सुबह साम भी टाइम ना मिले तो आप तो हो सके तो गुरु वार के दिन विसेश रुप से आप बाबा की धुनी जलाकर पुरे घर में जरूर दिखाएंगे अब बात कर लेते हैं कि जब भी आप बाबा की धुनी जलाते हैं तो एक बात का विशेज रूप से ध्यान रखें कि धूनी जलाते समय आप मन ही मन बाबा की मंत्रों का जाब करते रहें और जब आप घर में भी गुमा रहे हैं तो भी आप मंत्र जाब करते रहें इस छोटे छोटे प्रयोग को करके ही आप देखेंगे कि आपके घर में किस तरह सक्रादमक्ता का संचार होता है और आपके घर में एक पॉजिटीविटी एनरजी आपके घर में आईए और आपको ऐसा लगेगा कि साथ्छात स्रीडी वाले साही बाबा का वास आपके निवास में हो चुका है तो भक्तो ये था बाबा की उदी बनाने को लेकर और बाबा की धुनी जलाने को लेकर विशेज लिडियो जो हम भक्तों के अनुरोद पर आप लोगों के लिए लेकर आए झाल झाल